Now will discuss about biomolecules. जैसा कि हम लोग जानते हैं कि हम जो बायोस्फीयर है हमारा, उसके अंदर wide diversity in living organism है। बहुत नंबर ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, टाइप्स हैं, उनके वैरायटीज हैं। तो अब सवाल ये उठता है कि इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर जो मॉलिक्यूल्स हैं या केमिकल्स हैं या एलिमेंट्स हैं या कंपाउंड्स हैं, वो क्या हैं, कैसे केमिकल्स हैं, इन्हीं के बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि एलिमेंट्स में कार्बन है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, सेवरल अदर्स हैं। तो ये सभी चीज़ें हमारे बॉडी के अंदर या लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर मिलती हैं। इसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि जो अर्थ क्रस्ट है उसके अंदर, जो कि अर्थ क्रस्ट में जो कि नॉन लिविंग मैटर है, वो वही सेम है जो कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंतर हैं। लेकिन बेसिकली अंतर क्या है, तो क्योंकि हम देख रहे हैं कि all the elements present in the sample of earth crust are also present in sample of living tissue. अगर हम अर्थ क्रस्ट का लें, एग्जांपल लें या उसका एनालिसिस करें, तो हम उसमें देखेंगे कि जो एलिमेंट्स हैं, कंपाउंड्स हैं, वो काफ़ी कुछ या लगभग सभी उसमें हमारे बॉडी के अंदर मिलते हैं। तो अब समझ ये पे यहाँ क्वेश्चन ये उठता है कि इन दोनों के अंदर चीज़ें वही सेम हैं, तो फिर दोनों में अंतर क्या है। तो अंतर अगर हम देखें तो ये देखते हैं कि नॉन लिविंग और लिविंग में जो अंतर है वो ये है कि लिविंग के अंदर relative abundance of carbon and hydrogen with respect to other element is higher. तो कहने का मतलब कि जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उनके अंदर कार्बन और हाइड्रोजन का जो रेशियो है वो अदर एलिमेंट के रिस्पेक्ट में ज़्यादा होता है, एबंडेंस उनकी ज़्यादा होती है, अमाउंट उनका कार्बन और हाइड्रोजन का, या हमारी बॉडी है या कोई भी प्लांट है या एनिमल है, उसके अंदर सबसे ज़्यादा जो कंपोनेंट मिलेगा वो हाइड्रोकार्बन का मिलेगा या फिर कार्बन और हाइड्रोजन आप कह सकते हैं उसको। तो अन अन्य एलिमेंट भी मिलेंगे, लेकिन रेशियो अगर हम देखें तो कार्बन और हाइड्रोजन का अमाउंट ज़्यादा होगा टोटल अदर एलिमेंट्स के रिस्पेक्ट में। जबकि अर्थ क्रस्ट में आपको सभी चीज़ें यूनि यूनिफॉर्मली मिलेगी, उसमें ऐसा नहीं है कि कार्बन और हाइड्रोजन उसमें ज़्यादा मिले। इसीलिए लिविंग टिश्यूज को कार्बनिक टिश्यू या फिर हाइड्रोकार्बन बोला जाता है कि हाइड्रोकार्बन से बना हुआ हमारा बॉडी है, ऑर्गेनिजम्स हैं, जो भी लिविंग टिश्यूज हैं वो सब कैसे बने हैं, कार्बन के बने हुए हैं। तो all the carbon compounds that we get from living tissue can be called biomolecules. तो यही बायोमॉलिक्यूल्स हैं, यही जो कार्बन कंपाउंड हमारे अंदर हाइड्रोकार्बन कंपाउंड्स हैं, इन्हीं को हम लोग बोलते हैं बायोमॉलिक्यूल्स। तो all the carbon compound that are that we get from living tissue can be called biomolecules. तो जितने भी इस तरह के मॉलिक्यूल्स हैं जो एक्टिवली लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर मॉलिक्यूल्स मिल रहे हैं, प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, Aminoacid है, फैट है, ये सब क्या है, ये सब Biomolecules हैं। और उनका जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है ये सब क्या है, ये ऑर्गेनिक कंपाउंड है, हाइड्रोकार्बन कंपाउंड है। इनमें कार्बन और हाइड्रोजन का रेशियो सबसे ज़्यादा होता है। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे इसमें कि if the tissue burn fully all carbon compound are oxidise to gaseous form C O two water vapour and are removed. ठीक है, तो जितने भी कार्बन कंपाउंड हैं बॉडी के अंदर या जो कार्बन है वो क्या होता है, ऑक्सीडाइज हो जाता है कार्बन डाइऑक्साइड में और वाटर वेपर में। तो अगर इनको हम फुल्ली बर्न करें तो क्या हुआ, किसी भी प्लांट को अगर हम एकदम ड्राई कर लें और उसको बर्न करें या किसी ह्यूमन बॉडी को ही एक्चुअली हम बर्न करें तो क्या होता है, पूरी तरह से वो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर वेपर में लगभग चेंज हो जाता है। तो इस तरह से कोई भी चीज़ है, प्लांट्स वगैरह को आप पूरा जला के राख बना सकते हैं उसको। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो रिमेनिंग बचता है, अगर उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड पूरी तरह से निकल जाए और वाटर वेपर निकल जाए तो जो रिम-, जो रिमेनिंग पार्ट होता है उसको हम लोग बोलते हैं ऐश। और इस ऐश के अंदर बाकी के जो इनऑर्गेनिक एलिमेंट हैं वो बचे होते हैं। तो इसी लिखा गया if the tissue burn fully all the carbon compound are oxidise to gaseous form and are remove remain, है ना, तो रिमेनिंग जो होगा वो ऐश बोला जाएगा। तो एक बार हम फिर से इसको बात करते हैं, if the tissue burn fully all the carbon compound are oxidise to gaseous form C O two and water and are removed. तो चेंज हो जाते हैं और रिमूव हो जाते हैं। उसके बाद जो बचा हुआ पोर्शन है रिमेन is called ऐश, ठीक है। तो और उसके अंदर बेसिकली क्या होता है, इनऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं। तो ऐश का मतलब रिमेनिंग जो हुआ, कार्बन और वाटर वेपर के, कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में कार्बन के निकलने के और वाटर वेपर निकलने के बाद जो चीज़ें बचती हैं उसको हम लोग ऐश बोलते हैं, राख जिसको हिंदी में बोला जाता है। जनरली हम लोग राख से समझ सकते हैं उस चीज़ को। इसके बाद इसमें हम लोग आगे डिस्कस करेंगे ऑर्गेनिक कंपाउंड कौन-कौन से हैं ह्यूमन या लिविंग ऑर्गेनिज्म या प्लांट्स के अंदर। तो उसमें Aminoacid है, न्यूक्लियोटाइड बेसेज हैं, डीएनए आरएनए जैसे होता है, फैटी एसिड हैं और कार्बोहाइड्रेट्स हैं। इस तरह से ये सब क्या है, ये सब ऑर्गेनिक कंपाउंड है। इसी के बारे में हम लोग अलग-अलग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग Aminoacid, protein, Aminoacid का जो पॉलीमर है वो प्रोटीन है, उसके बारे में भी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। लेकिन बेसिक जो होता है वो Aminoacid ही होता है। तो उसके बारे में हम लोग यहाँ डिस्कस करते हैं। Aminoacid क्या चीज़ है, अमीनो ग्रुप क्या चीज़ है, इसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो इसमें हम लोग देखते हैं कि जो Aminoacid है वो हमारे बॉडी के अंदर पाई जाती है और अगर उसका स्ट्रक्चर हम देखें, केमिकल स्ट्रक्चर देखें, तो उसमें हम देखते हैं कि एक कार्बन है जिसको कि हम लोग अल्फा कार्बन बोलते हैं, उससे फोर ग्रुप्स अटैच होते हैं या फोर चीज़ें उसमें सब्स्टिट्यूएंट अटैच होते हैं। इसमें पहला है हाइड्रोजन, दूसरा है इसमें आर या एल्किल ग्रुप, इसके बाद इधर जो है एक बेसिक ग्रुप जुड़ा होता है N H two amino group, और दूसरा इधर कार्बोक्सिलिक ग्रुप जो कि एसिडिक ग्रुप है। एसिडिक क्यों है? क्योंकि इसमें एक्टिव हाइड्रोजन है जो यहाँ से अलग हो सकता है, एसिडिक प्रॉपर्टी शो करता है। यहाँ पे बेसिक ग्रुप है क्योंकि ये एक हाइड्रोजन इसमें अटैच हो सकता है। नीचे वाले आप डायग्राम में देखिए, यहाँ पे एक हाइड्रोजन जोड़ करके ये ये बेसिक होने की वजह से एक हाइड्रोजन अपने में जोड़ सकता है और ये एसिडिक होने की वजह से एक हाइड्रोजन अपने में से रिमूव कर सकता है। जब ये दोनों कंडीशन मिलती है तो ऐसे आयन को हम लोग ज्विटर आयन बोलते हैं, क्योंकि इसमें दोनों प्रॉपर्टी शो कर रहा है। इस तरह से ये बेसिक भी शो कर रहा है और एसिडिक भी शो कर रहा है, तो ऐसे आयन को हम लोग ज्विटर आयन। तो अगर ये आयनाइज होगा तो इस फॉर्म में भी आ सकता है। दूसरी चीज़ यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये जो कार्बन है इस पर चारों सब्स्टिट्यूएंट अलग अलग हैं और इस तरह से ये चार ग्रुप इसमें हो गए, amino group, R group, carboxylic group और हाइड्रोजन। अब आर ग्रुप जो होता है, आर ग्रुप के बारे में आप जानते हैं कि जितना भी एल्किल ग्रुप है एक तरह से ये, तो इसमें हम लोग देखते हैं कि जो प्रोटीन जो कि प्लांट्स और एनिमल्स में पाई जाती हैं उनमें ट्वेंटी टाइप्स के Aminoacid होते हैं, ठीक है। तो ट्वेंटी टाइप के Aminoacid ये किस पे डिपेंड करते हैं? ये डिपेंड करते हैं इसी आर ग्रुप के ऊपर। तो ये आर ग्रुप जो होता है यही डिसाइड करता है कि किस टाइप का Aminoacid होगा। तो इसी के ऊपर ट्वेंटी टाइप्स के Aminoacid होते हैं और यही ट्वेंटी टाइप के Aminoacid प्लांट और एनिमल्स के अंदर पाए जाते हैं प्रोटीन के फॉर्म में। Aminoacid का पॉलीमर ही प्रोटीन है। कई Aminoacid पेप्टाइड बॉन्ड के थ्रू अटैच होकर के प्रोटीन का फॉर्मेशन करते हैं। इसका स्ट्रक्चर हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन बेसिक जो इसमें चीज़ है, यूनिट चीज़ है, वो है Aminoacid. तो ट्वेंटी टाइप के Aminoacid होते हैं और वो Aminoacid किसकी वजह से अलग-अलग होते हैं? इन्हीं आर ग्रुप की वजह से, ये अलग होने की वजह से ये भी चेंज हो जाता है। तो इसमें अगर हम इस स्ट्रक्चर को यहाँ पे देखें तो इस आर ग्रुप में अगर आर की जगह हाइड्रोजन आ जाए तो जो कंपाउंड बनेगा वो ग्लाइसिन होगा। अगर मेथिल ग्रुप आता है तो एलेनिन बनेगा, सी एच थ्री ग्रुप अगर यहाँ जुड़ जाए तो, अगर हाइड्रोक्सी मिथाइल जुड़ जाए तो ये सीरीन हो जाएगा। इसी तरह और भी बहुत सारे कंपाउंड जुड़ करके अलग-अलग टाइप के Aminoacid फॉर्मेशन करते हैं। इसी के ऊपर सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। तो based on number of amino group है ना, and carboxylic group in lateral branch of R group, ठीक है, इसके तरह से हम लोग इसका क्लासिफिकेशन भी करते हैं। तो इसमें आपने देखा कि यहाँ पे इस तरह की कंडीशन को हम लोग ज्विटर आयन बोलते हैं। दूसरी चीज़, हम लोग अगर जो Aminoacid होता है वो एसिडिक, बेसिक और न्यूट्रल तीनों नेचर का होता है। तो ये चीज़ कैसे डिसाइड की जाती है? ये चीज़ डिसाइड होती है based on number of amino group and carboxylic in the lateral branch of R group. अब ये जो आर ग्रुप है, आर ग्रुप के ऊपर डिसाइड होता है, जैसा कि हमने पहले भी डिस्कस किया कि आर ग्रुप के ऊपर ये डिसाइड होता है कि ये जो Aminoacid है वो किस नेचर का है, एसिडिक है, बेसिक है या न्यूट्रल है। तो ये डिसाइड होता है इसी आर ग्रुप के ऊपर। तो अगर इस आर ग्रुप में आर ग्रुप में अगर ये इसमें कोई भी अलग से लेटरल ग्रुप नहीं जुड़ा है, तब तो ये न्यूट्रल होगा। लेकिन अगर इसमें इस आर ग्रुप में लेटरली कोई भी ग्रुप जुड़ा है जो कि अमीनो ग्रुप है, तब इस Aminoacid का जो नेचर होगा वो बेसिक होगा। और इस आर ग्रुप में ही अगर कोई भी आ, ऐसा लेटरल ग्रुप जुड़ा है जो कि एसिडिक है, कोई कार्बोक्सिल ग्रुप अगर जुड़ा हुआ है इस आर के अंदर, तब उसको हम लोग बोलेंगे, तब वो एसिडिक प्रॉपर्टी होगी और Aminoacid कैसा होगा, एसिडिक नेचर का होगा। तो इसी तरह से हम देखते हैं कि जो आर ग्रुप है उसके बेसिस पे, आर ग्रुप में कैसा सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप जुड़ा हुआ है उसके बेसिस पर एसिडिक या बेसिड बेसिक डिसाइड किया जाता है या न्यूट्रल डिसाइड किया जाता है। तो इसका स्ट्रक्चर हम लोग आगे देखेंगे कि किस तरह से होता है। हालांकि आपके डिटेल में नहीं जाना है इसके बारे में, लेकिन कुल मिला के यह है कि आर ग्रुप के ऊपर ही ये डिसाइड होता है कि Aminoacid का नेचर का। अब यहाँ पे अगर आर ग्रुप सिंपल है, सिर्फ हाइड्रोकार्बन है उसके अंदर, तब वो आपका न्यूट्रल ग्रुप होगा, जैसा कि इस डायग्राम में आप देख रहे हैं। तो यहाँ पे ये न्यूट्रल ग्रुप है, इसमें कोई भी एसिडिक या बेसिक नेचर नहीं है। तो इस तरह से ये आपका पूरा है। इसके अलावा एक चीज़ और हम यहाँ डिस्कस करेंगे कि जो प्लांट्स और एनिमल है, जैसा कि हम लोग डिस्कस किए कि ट्वेंटी टाइप्स के Aminoacid होते हैं, उसमें उसमें जो टेन टाइप के हैं वो प्लांट के अंदर टेन जो कि प्लांट के अंदर या एनिमल, टेन जो है प्लांट के अंदर सिंथेसिस होते हैं, टेन एनिमल के। कहने का मतलब एनिमल के अंदर यानी हमारी बॉडी के अंदर सिर्फ टेन टाइप के Aminoacid ही सिंथेसाइज होते हैं, टेन टाइप के Aminoacid सिंथेसाइज नहीं होते हैं। क्यों? जो सिंथेसाइज नहीं होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं इसेंशियल Aminoacid, क्योंकि हमें वो ज़रूरी है हमारे शरीर के लिए, क्योंकि हमारे शरीर में वो नहीं बनता है, और जो हमारे शरीर में बन रहा है उसको हम लोग नॉन एसेंशियल Aminoacid बोलेंगे। और ये जो एसेंशियल Aminoacid हैं वो प्लांट्स के अंदर फार्म होते हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि ट्वेंटी में टेन एनिमल के अंदर बन रहे हैं, टेन प्लांट के अंदर बन रहे हैं। तो प्लांट के अंदर जो बन रहे हैं वो हमें चाहिए, तो उसको हम लोग एसेंशियल Aminoacid बोलते हैं। जो एनिमल के अंदर बन रहे हैं वो हमारे बॉडी के अंदर ऑलरेडी बन रहे हैं, तो उसको हम लोग नॉन एसेंशियल Aminoacid बोलते हैं। तो जो प्लांट्स के अंदर या अदर इंडिविजुअल्स के अंदर बन रहे हैं वो हम लोग प्लांट से लेते हैं। इसीलिए ये होता है कि आप लोग प्लांट्स, हम लोग प्लांट्स जो यूज करते हैं वो इम्पॉर्टेंट होते हैं हमारे लिए, इस Aminoacid के लिए भी, और चीज़ों के लिए तो है ही।